बेसक दोस्तों मैं अपना वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ फिल्मोरा से जो की एक पैट साप्टिवर है लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ यह बेस्ट फ्री स्क्रिन रिकॉर्डर के बारे में जो की आप विंडो 10 PC पर यूज कर सकते हैं और टोटली फ्री ह कोई वाटर मार्क नहीं है 100% गारेंटी मैं दे रहा हूँ ठीक है वरना आप वीडियो डिसलाइक कर सकते हैं और जो है कमेंट में जो है कुछ भी गाली वाली दे सकते हैं यहाँ पर मैं रेयल मतलब सब्सक्राइब के वारे में बता रहा हूँ जिससे आप अपने यूटू सी और आगे आप देख सकते हैं screenrec.com लेकिन मैं आपको बता दूँ यहाँ पर आपको सिद्धे जाना है अपने कंप्यूटर या लेप्टॉप के ब्राउजर में ठेक ब्राउजर ओपन करना है और वहाँ पर यह डारेक्ट यह वाली लिंक अगर आप टाइप कर देते हैं इसका मतलब क्या है कि यह जो मैं आपको screen recorder के बारे में बता रहा हूँ यह Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 10 यानि कि यह सारे Windows वर्जन पर चलने वाला है तो है ना कमाल का अब चलिए वीडियो को लाइक कर देजिए इसी बात पर चलिए तो यहाँ पर यह वेबसाइट ओपन हो गई है य और यह यहाँ पर download हो जाएगा इसकी खास बात क्या है इसकी खास बात यह है कि काफी सारे लोग जो पूछते हैं भाईया बेस्ट screen recorder हमारे PC के लिए जो कम size का हो ठीक है तो इसलिए यह मैंने ढूंड कर निकाला है आप लोगों के लिए बहुत ही कम size का है चलिए आपको इ इस्टॉल होगा लेकिन हम उसके पहले हम आपको बताते हैं इसके size के बारे हैं यहाँ पर download में जाएंगे और इसकी size देखेंगे ठीक है यह देखिए इसकी size है so in folder करते है ठीक है तो देख सकते हैं यह 186 kb का स्रिफ application है जिसको हम जिससे हम अपने computer के screen को record कर सकते हैं बिन किसी watermark के यानि सिर्फ 186 kb का software आपके YouTube चैनल को एक बढ़िया वीडियो दे सकता है ओके चलिए तो इसको मैं minimize करता हूँ यह सारा कुछ उसके पास इसको हम अपने laptop में इस screen recorder को install करेंगे next पर click किजिए agree पर click किजिए और next पर click किजिए इसके बास से next पर फिर से click किजिए और यह कुछी सेकेंड में यह screen recorder आपके PC में install हो जाएगा उसके बास से आप लोग अपने YouTube वीडियो के लिए screen record कर सकते हैं यानि कि विंडो की screen recorder कर सकते हैं चाहें आपके पास window का version 7 हो 8 हो या 10 हो यानि कि विंडो के किसी version में यह software चलेगा इसकी guarantee मैं नहीं दे रहा हूँ यह website वरिदर है ठीक है मेरे पास window 10 है and window 10 pro है तो मैं यूज कर रहा हूँ फिलाल मेरे पास window 7 नहीं है लेकिन इस website का दावा है कि आप इसे किसी भी window version पर यूज कर सकते हैं ठीक है तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा इसका setting भी दिखाऊंगा कैसे easily आप इस screen recorder को यूज कर सक इसे यह open हो जाएगा ज्यादा समय नहीं लेगा क्योंकि छोटा सा है अब यह देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है प्रेस आल्ट एस नाउ टू कैप्चर यूर स्क्रीन ओके अलड़ी मैं यहाँ पर फिल्मोरा का साब्टवर यूज कर रहा हूँ मुझे कुस यहाँ स्क्रीन रिकॉर्ड करने की जोरत नहीं है आप लोग इस साब्टवर की मदद से अपने विंडो की स्क्रीन को रिकॉर्ड करके मुझे बताईएगा ठीक कमेंट कीजिएगा आकर वीडियो पर कैसा है यह सब्टवर यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कोई दिक्कत नहीं अगर कि यह काम नहीं करेंगा तो 100% ओके अभी मैं आपको दाता हूँ कुछ और स्टिंग्स यह हम यहां पर इसको कट कर देते हैं यह देखे यह जो कैमरा दिख रहा है अभी यह कैमरे पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा यह लिग रहा है कि क्लिक और ट् यहां पर यह है रिकॉर्डिंग यानि कि यह जव था इसका आप जो है डारेक्ट अपने PC में स्क्रीन सोट ले सकते हैं अपने Windows 10 में Windows 7 में और यह जो आपको आइकन दिख रहा है यहां से आप अपने Windows 10 की स्क्रीन को या फिर किसी भी कंप्यूटर की स्क्रीन को प्लोड भी कर सकते हैं चली अभी मैं इसको भी इसकेप कर देता हूं फिलाल उसके वास यहां पर सेटिंग दे गई है तो अब हम अपने स्क्रीन रिकॉर्डर साप्टेवर की सेटिंग कर लेते हैं सिधे में से क्लिक करेंगे और यहां पर यह माइक का ओप्शन है और यहा आप कैमरा यूज करना चाहते हैं तो यहां पर कैमरा भी अलग से लगा कर वेब कैम यूज करके आप कैमरा के साथ भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर आपको दिया हुआ है माइक्रोफोन यहां पर सेलेट करने के लिए अपने सिस्टम में जो भी तो यहां से इसको one click में इसको on करेंगे तो आप अपने computer का screen record कर सकते हैं audio के साथ यह problem solve हो गई है recording quality कितनी होनी चाहिए तो normal है जो है standard quality है फिर HD है 4K video recording भी आप कर सकते हैं लेकिन यहां पर इसके लिए हो सकता है कुछ plan हो फिलहाल मैं यहां पर लंबर नहीं जाओंगा देखिए आप कुछ signing करने के लिए ओल रहे हैं तो यह बात की बात है मैं इसको बात में चेकर करके आपको बता दूँगा फिलहाल आप जो है HD यानि की standard side का video record कर सकते हैं अपने laptop में अगर आप कीबोर्ड का shortcut यूज़ करते हैं तो आप अपने computer की screen को record कर सकते हैं Alt S मैं यहां पर प्रेस करता हूँ Alt S तो देखिए तुरंत यहां पर screen short and video recording का option आगया है मैं इसको escape कर देता हूँ तो आप अपने laptop की screen को record कर सकते हैं तो बाकी कुछ यहां पर नहीं है अब हम इसका थोड़ा साथ demo देख लेते हैं मैं यहां से cut कर देता हूँ यह एक चीज है यहां पर आपको दिया गया है navigation तो आप इसको कहीं भी इसको move कर सकते हैं इदर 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 इसको बीच में रखेंगे रख जाएगा बीच में भी आ जाएगा इस side में रखेंगे तो यहां भी आ जाएगा नीचे रखेंगे तो नीचे भी आ ज लेकिन मैंने इसको यूज किया अपने लाइप टॉप पर अभी मैं अपने PC पर यह स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ फिल्मोरा से लेकिन इस अपड़र को मैंने अपने लैप्टॉप पर यूज किया है यह बिल्कुल बेस्ट फ्री रिकॉर्डर है और बिना किसी watermark कोई भ यहां पर इसे screenshot लेता हूं इतने का, ओके, तो देखें, यह screenshot आ गया, इसके अलावा में आपको बता दूँ, screenshot को आप edit भी कर सकते हैं, बहुत ही best subduor है, कमाल का subduor है, इस पे हम click करेंगे, तो आप हम यहां पर drag कर सकते हैं, कुछ भी इस तरह से drawing कर सकते हैं, तो इसके बाद मैं इसको जो है, यहां पर अगर यह मैं यह arrow का icon यूज़ करता हूं, तो मैं यहां पर इसको ऐसे तीर लगा सकता हूं, कुछ अगर समुझे educational वीडियो बनाने हैं, टुटोरियोस बनाने हैं, तो वहां पर आप आपको पता है, कि आप इसका यूज़ कर सकते हैं, यदि से अपने laptop या PC या computer में screen capture करके, या नहीं कि screenshot लेकर उसको edit करके, इस तरह से आप easily अपने audience को समझा सकते हैं, ठीक है, तो है ना कमाल का आप क्या है, यहां पर text भी लिख सकते हैं, वो भी totally free, हाँ यहां पर click करेंगे और यहां पर हम text लिखेंगे, चलिए मैं text लिखकर यहां पर text से लिखते हैं, तो text में क्या लिखना है भई, यहां पर इस पर click करते हैं, और इसको यहां पर, यह इसको select करते हैं, इसको हटा देते हैं, यहां साइड में, और यहां पर text आजाएगा, तो यहां पर कौन से color से लिखना है, यार, white से लिखना है, यार, white से लिख इसकी स्क्रीन रिकोर्डर ओके तो यहां पर मैं लिखा है हाला कि यह दिखने रहा है मैं यहां से थोड़ा इसका जो चेंज कर देता हूं इसको यहां पर रखता हूं तो साइड यह दिखे बीच में अभी मैं इसका color change करूंगा तो color मैं blue करूं तो दिखेगा इस तो कितना kanal का free software है यार। इसको यूज आ गया है मुझे तो इसको अगर यूज करते हैं तो देखिए कितना कमाल का है अभी इसको यहाँ से टूस्त करेंगे तो यहां पर ऑन उपने करेंगे तो दोस्तों यह वीडियो पूछना चाहते हैं को सब्सक्राइब क है और यह बताईगा हमें करें क्या ये यह developing Windows 7, Windows 10 या Windows 8 के लिए या आपके laptop के लिए best screen recorder सब्टेवर है की नहीं ठीक है ओके, finalist वीडियो में इतना ही, मिलेगे खिसी next वीडियो में तक लिए, thank you so much for watching